तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ Samsung Galaxy में जो Samsung का बैटरी एंड डिवाइस केयर वाला जो फीचर्स होता है या बोल सकते हैं ऐप होती है, उसके अंदर एक नया अपडेट आया है, जो कि मैं आप उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करेगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि उन्होंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ नए अपडेट के बारे में Samsung Device Care के लिए। तो उसके लिए जाना होगा आपको अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे अपडेट्स में जाएंगे तो वहां पर आप देखेंगे आपको एक अपडेट मिल गया डिवाइस केयर के अंदर। आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ नया चेंजेस तो या कुछ नए फीचर तो एड ऑन नहीं किए, बस यहाँ पर अपडेट को रोल आउट किया गया है जो कि है वर्जन नंबर 13.0.03.1 वर्जन पे। और इस अपडेट को रोल आउट किया गया है 15 अप्रैल 2022 में। और इसका जो साइज है अपडेट का 12.88, मतलब कि यहाँ पर कुछ मेजर चेंजेस तो नहीं किए गए, आप बोल सकते हैं मेजर, मेजर चेंजेस बोले, मेजर नए फीचर्स तो ऐड ऑन नहीं किया गए, बट यहाँ पर जो उसकी ऐप की सिक्योरिटी है उसको और बढ़ा दिया गया। अगर कुछ उसमें बग्स होंगे, लाइक आपको अगर कोई बग्स फिक्स बग्स मिलते होंगे स्कैनिंग में, ऐप स्कैनिंग में या स्टोरेज में, या जो भी आपको वहां पर कुछ बग होंगे वो बग को इंप्रूवमेंट कर दिया गया है, तो उसको आपको अपडेट करना चाहिए। उससे होता क्या है कि आपके मोबाइल की जो सिक्योरिटी है वो बनी रहती है, क्योंकि डिवाइस केयर ऑल्सो सिक्योरिटी के लिए है, तो उससे जो डिवाइस की सिक्योरिटी है वो इंप्रूव होती है, क्योंकि जो कंपनी नया अपडेट देती है उस अपडेट में बग्स को फिक्स किया जाता है और सिक्योरिटी को भी इंप्रूव किया जाता है, या बोल सकते हैं इन्हांस किया जाता है। जैसे कि आप इसको अपडेट कर लेंगे, अपडेट करने के बाद यहाँ पर आएंगे आप बैटरी एंड डिवाइस केयर में, तो आप देखेंगे यहाँ पर सेम आपको लेआउट तो वही मिल रहा है। पहले क्या होगा, शायद कुछ आपको बग्स मिल रहे होंगे स्कैनिंग में या फिर कुछ भी ऑप्टिमाइज में, तो आपको बग्स यहाँ पर फिक्स कर दिए होंगे। आपको यहाँ पर ऑप्टिमाइज पे क्लिक कर देंगे तो जो भी आपको पता होगा उसको यूज करना कैसा होता है, ऑप्टिमाइज पूरी क्लियर हो जाएगी। या फिर कोई स्टोरेज से रिलेटेड आपके बग्स होंगे उसको भी फिक्स कर दिया होगा, कुछ मेमोरीज का इश्यूज होगा तो भी फिक्स कर सक-, फिक्स कर दिया होगा। और मेन चीज मेमोरी में कि वहां पर आपके बैकग्राउंड में कितनी ऐप्स यूज हो रही है, तो वो आपको यहाँ पर अलाउड कर दिया गया है। आप देख सकते हैं अलग से यहाँ पर दिख जाएगा। आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्टली क्लीन कर देंगे जो भी आपके बैकग्राउंड में चल रही होंगी। आप देख रहे हैं सर्विसेज तक यहाँ पर उसने सब चीजों को यहाँ पर डायरेक्टली बंद कर दिया ताकि आपके मोबाइल की रैम यहाँ पर बची रहे। तो ये फीचर यहाँ पर अच्छा इंप्रूव कर दिया गया है, इंप्रूवमेंट कर दिया गया है यहाँ पर, ताकि आप बैकग्राउंड में जो बेसिक ऐप्स है उसको भी यहाँ पर क्लोज कर चुके। यहाँ पर आप उन ऐप्स को सिलेक्ट कर सकते हैं जिसको आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड में रन करे या फिर बोल सकते हैं मेमोरी में रन करे, जो कि आपके मोबाइल को कोई प्रॉब्लम, मतलब आपको कोई प्रॉब्लम ना हो उस ऐप को यूज करने के लिए। आप सिंपल यहाँ प्लस करके उस ऐप को डाल देंगे तो वो बैकग्राउंड में इजीली रन होती रहेगी। तो यही नया अपडेट था इसके अंदर। और यहाँ पर आप देखेंगे तो कुछ यहाँ पर ऐसे ऐसे दिख जाता है कि आपके मोबाइल में क्या प्रॉब्लम है, like app issue, app issue से रिलेटेड आपको यहाँ दिख जाएगा, ये ऐप इशूज चल रही हैं। रिसेंटली लास्ट स्टार्ट आपने कब करा था, ऑटो स्टार्ट और चेक स्लीपिंग ऐप्स आप चेक कर सकते हो। और नीचे यहाँ पर चार्जिंग के लिए दे रखा है कि आपको if, if the charging port is wet, shake off it and let dry before plugging। मतलब आपका अगर चार्जर गीला है तो आपको उसको पहले शेक करके उसको सुखा लेना है, उसके बाद ही उसको चार्ज पे लगाना है। मतलब आपको ये टिप भी देता रहता है।
और यहाँ पर स्कैन नीडेड पे जाएंगे तो आपके मोबाइल को पूरी तरह से स्कैन कर लेगा। जो भी इसके अंदर डिवाइस की प्रोटेक्शन थी उसके हिसाब से अब लेटेस्ट के अपडेट होने के बाद कुछ नया मालवेयर जो उनको बताया गया होगा तो उसके हिसाब से भी स्कैन कर लेगा, वो आपको बता देगा कि आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। ये थोड़ा टाइम लेता है क्योंकि जितनी भी आपके मोबाइल में ऐप्स होंगी सारे को स्कैन करेगा, उसके बाद वो आपको बताता है, तो उसको होने देते हैं। उसके बाद मैं आगे आपको और बताता हूँ। तो फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा तरीके से हो गया है स्कैन। स्कैन करने के बाद जो भी कोई प्रॉब्लम होगी तो आपको बता देगा, नहीं तो बोल देगा नो थ्रेट फाउंड, जैसा कि पहले भी होता था। बट अब यहाँ पर मेरे हिसाब से और अच्छे से स्कैनिंग कर रहा है, क्योंकि जो स्कैनिंग का टाइमिंग है वो ज़्यादा हो गया। पहले इतना जल्दी नहीं हो, इतना जल्दी हो जाता था, इतना टाइम नहीं लगता था। अभी भी आप देख रहे हैं हंड्रेड परसेंट होने के बाद भी वो, और ऊपर मैसेज आ गया नो थ्रेट डिटेक्टेड, आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पर आपको ऊपर मैसेज भी आ गया है, ये आ गया है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ऐसा। आपको एक चीज़ और करनी है, अपडेट करने के बाद यहाँ थ्री डॉट्स पे जाना है, अबाउट डिवाइस केयर पे जाना है, और यहाँ पर जो लिखा है अपडेट इंजन, सिक्योरिटी इंजन, आपको उसको भी चेक कर लेना है। अगर वहाँ पर अवेलेबल होगी तो वो ऑटो अपडेट हो जाएगी, आपको इसको अपडेट कर लेना है। इससे क्या होता है, जो भी लेटेस्ट जो भी सिक्योरिटी से रिलेटेड होता है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये आपको यहाँ पर मैनुअली खुद चेक करना रहती है, ऑटो अपडेट नहीं होती है। देख रहे हैं जैसे कि मैं यहाँ पर चेक कर रहा हूँ और अब मेरे पास पॉपअप आ जाएगा अपडेटेड का थोड़ी देर बाद, क्योंकि बैकग्राउंड में अपडेट हो रहा होगा। लेटेस्ट अपडेट के बाद यहाँ भी कुछ नया चेंजेस आ गए होंगे। आप देख रहे होंगे ये कंटिन्यू चले जा रहा है और यहाँ पर आ गया सिक्योरिटी इंजन अपडेटेड, मतलब कि अपडेट ज़रूरी था वहाँ पर, तो आपको इसको भी अपडेट कर लेना है। दोस्तों यही नया अपडेट था डिवाइस केयर की तरफ से। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, जिन लोगों ने मेरे चैनल Subscribe करके रखा है उनके लिए बहुत बहुत thank you. और जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया यार, अब तो कर लो भाई। मैं ऐसी Samsung से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो बना चुका हूं और बनाता भी हूं, तो दोस्तों प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो डालूं आपको सबसे पहले अपडेट मिले। और हो सके साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें। और अगर आप मुझसे कोई सजेशन देना चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनाऊं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करके बता सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, या फिर आप वहां पर सर्च कर सकते हैं SA Tech, जो कि आपको मैं वहां पर मिल जाऊंगा इंस्टाग्राम पे। आप मुझे वहां पर डीएम करेंगे, मैं उस पर नेक्स्ट टॉपिक बनाने की कोशिश करूंगा। तो thank you दोस्तों।